Exercise 12E। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है, a chord of length 16 centimetre is drawn in a circle of radius 10 centimetre. Find the distance of the chord from the centre of the circle. तो ये है क्वेश्चन नंबर 1। बच्चों यहाँ पर आपको एक सर्कल दिया गया है, कॉर्ड की लेंथ 16 सेंटीमीटर दी गई है और रेडियस ओ ए 10 सेंटीमीटर दी गई है। बच्चों यहाँ आपसे बोला गया है सेंटर से कॉर्ड की डिस्टेंस फाइंड आउट करें। तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है यही लेंथ होती है और ये कॉर्ड को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। बच्चों यहाँ पर रेडियस ओ ए आपको 10 सेंटीमीटर दी गई है और ए सी ये 16 का हाफ हो जाएगा यानी 8 सेंटीमीटर, तो ये 8 हो गया और ओ सी आपको कैलकुलेट करना है। बच्चों यहाँ पर हम लोग पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे तो लिखेंगे in triangle O L A, in triangle O L A. बच्चों 90 के सामने हाइपोटेन्यूज होता है तो ओ ए स्क्वायर इज इक्वल आप लिखेंगे A C square plus O C square. Hypotenuse square is equal base square plus perpendicular square. O A बच्चों 10 है तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा, ए सी 8 का स्क्वायर और ओ सी फाइंड करना है। बच्चों ये हो जाएगा 100 और 64 इधर आके माइनस होगा ओ सी स्क्वायर। तो बच्चों ओ सी स्क्वायर आपका आ गया 36, स्क्वायर हटेगा यहाँ अंडर रूट लगेगा इसलिए ओ सी आपको मिल जाएगा 6 सेंटीमीटर। और बच्चों यही फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का। तो क्लियर हो गया होगा आपको। और बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। देखिए 2 में लिखा हुआ है find length of chord which is at a distance of 3 centimetre from centre of circle of radius 5 centimetre.
बच्चों यहाँ पर देख सकते हैं सेंटर ओ और ए बी कॉर्ड है। ओ से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है जो कॉर्ड को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो यहाँ पर रेडियस दी गई है, सेंटर से कॉर्ड की डिस्टेंस थ्री दी गई है। बच्चों यहाँ पर आप लिखेंगे इन ट्रायंगल ओ सी ए। अच्छा, पिछले क्वेश्चन में ट्रायंगल ओ सी ए ही लिया था, गलती से ओ एल ए हो गया, तो ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पर लिखेंगे पाइथागोरस थ्योरम, 90 के सामने हाइपोटेन्यूज होता तो आप लिखेंगे O A square is equal base square यानी A C square plus O C square. बच्चों यहाँ पे ओ ए फाइव का स्क्वायर होगा और ए सी आपको कैलकुलेट करना है, प्लस ओ सी थ्री का स्क्वायर होगा, ये ट्वेंटी फाइव होगा माइनस थ्री थ्री जा नाइन, उस साइड में जाके माइनस का हो जाएगा। तो बच्चों ए सी स्क्वायर मिल जाएगा आपको सिक्सटीन, इसलिए ए सी आ जाएगा eight centimetre square, under root लिया, sorry four centimetre, under root sixteen. बच्चों आपको ए बी निकालना है, देयरफॉर ए बी जो कि ए सी का डबल होगा तो ये हो जाएगा टू और ए सी फोर है, बच्चों आंसर आ जाएगा एट सेंटीमीटर। यही फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का। और इसी के साथ बढ़ते हैं next question, question number three की तरफ। देखिए question number three, a chord of length thirty centimetre is drawn at a distance eight centimetre from centre of circle, find out the radius of the circle. बच्चों यहाँ देख सकते हैं आपको रेडियस निकालनी है। सेंटर से कॉर्ड की डिस्टेंस एट दी गई है और कॉर्ड की लेंथ थर्टी दी गई है, तो हाफ हाफ हो जाएगी ये फिफ्टीन और फिफ्टीन। बच्चों यहाँ पर लिखेंगे ओ ए आपको कैलकुलेट करना है, ओ सी एट सेंटीमीटर दी गई है और ए सी हाफ होगा थर्टी का यानी फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो यहाँ लिखेंगे इन ट्रायंगल ओ सी ए, बच्चों नाइन्टी के सामने हाइपोटेन्यूज होता है तो O A square is equal A C square plus O C square, Pythagoras theorem use करेंगे। ओ ए आपको कैलकुलेट करना है, ए सी आपको दिया गया है 15 का स्क्वायर प्लस ओ सी आपको 8 दिया गया है। तो बच्चों ये हो जाएगा 225 प्लस 64 यानी 289। स्क्वायर हटेगा, अंडर रूट लगेगा यहाँ पर। तो बच्चों ओ ए आ जाएगा आपका 17 सेंटीमीटर और यही सर्कल की रेडियस है। तो एक आसान सा क्वेश्चन था, क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। और इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। In a circle of radius 5 centimeter, AB and CD are two parallel chords of lengths 8 centimeter and 6 centimeter. Calculate the distance between the chords if they are on the same side of the center, on the opposite sides of the center. तो 4 में दो पार्ट हैं बच्चों। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेडियस 5 सेंटीमीटर दी गई है और एक कॉर्ड ए बी है जिसकी लेंथ 8 सेंटीमीटर दी गई है, तो ए पी और पी बी 4 4 हो जाएंगी। सी डी 6 है तो सी क्यू और क्यू डी 3 3 हो जाएगी। बच्चों यहाँ पर आपको दोनों कॉर्ड सेंटर के एक तरफ दी गई हैं, दोनों कॉर्ड के बीच की डिस्टेंस यानी आपको पी क्यू कैलकुलेट करना है। तो P Q is equal question mark. बच्चों ध्यान दें, अ, दो ट्रायंगल यहाँ लेंगे। अ, सबसे पहले इन ट्रायंगल ओ ए पी या ओ पी ए, बच्चों पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे तो 90 के सामने हाइपोटेन्यूज, तो आप लिखेंगे O A square is equal A P square और प्लस ओ पी स्क्वायर। यहाँ ओ ए 5 का स्क्वायर होगा, ए पी ये 4 का स्क्वायर और प्लस ओ पी स्क्वायर। तो बच्चों यहाँ से ओ पी स्क्वायर आपको मिल जाएगा 25 माइनस 16 यानी ओ पी स्क्वायर आपको मिल जाएगा 9। Therefore O P is equal 3 centimetre. O P यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पर हम ट्रायंगल ओ क्यू सी की बात करेंगे। इन ट्रायंगल ओ क्यू सी, तो यहाँ पर आप लिखेंगे O C square, Pythagoras theorem use होगी यहाँ पर भी, O C square is equal C Q square plus O Q square. बच्चों ओ सी फिर से 5 का स्क्वायर, सी क्यू 3 का square plus O Q square. बच्चों यहाँ से आपको मिलेगा 25 minus nine is equal O Q square.
तो यहाँ से आपको मिलेगा 16 is equal O Q square. बच्चों ओ क्यू आपको मिल जाएगा 4 सेंटीमीटर। ये आपने यहाँ पर ओ क्यू कैलकुलेट कर लिया है। अब आपको पी क्यू निकालना था, तो अगर हम ओ क्यू में ओ पी माइनस कर दे तो पी क्यू आ जाएगा। Therefore P Q is equal O Q minus O P, यानी फोर माइनस थ्री, तो बच्चों ये आ जाएगा 1 सेंटीमीटर। ये फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जब दोनों कॉर्ड एक साइड में होंगी। बच्चों सेकंड केस जहाँ पे आपसे बोला गया है कि जो कॉर्ड हैं वो अपोजिट साइड में है सेंटर के, यानी एक ऊपर की तरफ ले ली हमने और एक सेंटर के नीचे की तरफ। तो यहाँ पर हम बात करेंगे ट्रायंगल ओ ए पी की। तो in triangle O P A, in triangle O P A, बच्चों पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे, 90 के सामने हाइपोटेन्यूज, तो O A square is equal O P square A P square. बच्चों रेडियस 5 दी गई है तो 5 का स्क्वायर और ए पी आपको 4 का स्क्वायर दिया है प्लस ओ पी स्क्वायर। तो यहाँ से आपको ओ पी स्क्वायर कितना मिल जाएगा, ये 25 होगा और 4 4 या 16 उधर जाके माइनस होगा। बच्चों ये आ जाएगा 9, इसलिए ओ पी आ गया आपका 3 सेंटीमीटर। अब बात करेंगे ट्रायंगल ओ क्यू सी की। In triangle O Q C, बच्चों यहाँ पर 90 के सामने हाइपोटेन्यूज, तो आप लिखेंगे O C square is equal O Q square plus C Q square. बच्चों ओ सी स्क्वायर फिर से 5 का स्क्वायर होगा, ओ क्यू स्क्वायर आपको पता करना है प्लस सी क्यू 3 का स्क्वायर। तो बच्चों यहाँ से आपको मिल जाएगा O Q square is equal 25 और माइनस नाइन यानी 16। बच्चों यहाँ से ओ क्यू आपको मिल जाएगा 4 सेंटीमीटर। आपको दोनों कॉर्ड के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, तो आप लिखेंगे therefore P Q is equal O P plus O Q. बच्चों ये हो जाएगा थ्री प्लस फोर यानी सेवन सेंटीमीटर। बच्चों यही फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन 4 के सेकेंड पार्ट का। तो बच्चों क्लियर हो गया होगा।